1939 से 1945 के बीच जब वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था तो अमेरिकन आर्मी को अपने सोल्जर्स और वेपन्स को युद्ध के मैदान में भेजने के लिए अर्जेंटली एक ऐसे व्हीकल की ज़रूरत पड़ी जो कि सस्ता, कंपैक्ट और मज़बूत हो। इसके लिए अमेरिकी सेना ने लगभग 135 ऑटोमोबाइल कंपनीज़ को सिर्फ़ 49 डेज़ में एक फोर व्हील ड्राइव कार की एक प्रोटोटाइप मॉडल बनाने को कहा। लेकिन इतने कम टाइम में मॉडल डिज़ाइन करने के लिए सिर्फ़ दो कंपनीज़ बैंटम और विलेज ओवरलैंड ने ही आर्मी को रिस्पॉन्ड किया। और बैंटम कंपनी ने जो कार मॉडल बनाया वो अमेरिकन आर्मी को पसंद आया। लेकिन बैंटम उस टाइम पर एक बहुत छोटी कंपनी थी और उसकी प्रोडक्शन कैपेसिटी इतनी नहीं थी कि वो अमेरिकन आर्मी की डिमांड को टाइम पर पूरा कर सके। इसीलिए अमेरिकन आर्मी ने बैंटम कंपनी के इस मॉडल को विलेज को दिया और इसमें कुछ चेंजेस करके कार बनाने को कहा। और फिर विलेज कंपनी ने जीप नाम को ट्रेडमार्क करवाकर अपनी न्यू कार को विलेज जीप नाम दिया। लेकिन जब तक वर्ल्ड वॉर चला, तब तक ही यह जीप कार डिमांड में रही और वॉर खत्म होने के बाद इस कार की इमेज एक सोल्जर कार की बन गई, जिससे लोगों को जीप कुछ खास पसंद नहीं आई। इसलिए विलेज कंपनी बिकने की कगार पर आ गई। लेकिन महिंद्रा कंपनी के मालिक केसी महिंद्रा उस टाइम में अमेरिका में ही थे, जहाँ पर उन्होंने जीप को देखा और जीप के सीजे टू ए मॉडल को इंडिया में इंपोर्ट करने की डील कर ली और इंडिया में मैन्युफैक्चर करके बनाई गई। महिंद्रा ने अक्टूबर 2020 में thar की सेकंड जनरेशन को लॉन्च किया और thar के अट्रैक्टिव लुक और फोर बाई फोर होने की वजह से लोगों ने thar को इतना पसंद किया कि अभी thar का वेटिंग पीरियड लगभग एक साल का है।